हाय फ्रेंड्स, देखिए अगर आप आरसीबी के फ़ैन हैं तो ये खबर आपको बेहद ही ज़्यादा खुश कर सकती है, क्योंकि आरसीबी आईपीएल 2024 का पहला मैच अपना जीत चुकी है। आरसीबी ने किंग्स इलेवन पंजाब को, जिसको अब पंजाब किंग्स कहा जाता है, उसको चार विकेट से हरा दिया है। लेकिन अगर आप ये सोचते हैं कि आरसीबी जो जीती है वो फाफ डु प्लेसिस की वजह से जीती है या फिर दुनिया के सबसे बड़े बल्लेबाज कहे जाने वाले ग्लेन मैक्सवेल की वजह से जीती है, तो आप गलत होंगे। जी हाँ दोस्तों, ग्लेन मैक्सवेल जो कि एक बार फिर से पूरी तरह से फ्लॉप है, जो कि तीन रन बनाकर एक बार फिर से हरप्रीत बरार का शिकार हुए। वो ग्लेन मैक्सवेल जो कि हरप्रीत बरार की गेंद का सामना नहीं कर पाते, लगातार एक बार फिर से हरप्रीत बरार ने ग्लेन मैक्सवेल को एक बार फिर से आउट किया और फाफ डु प्लेसिस भी तीन रन बनाकर चलते बने। और एक वक्त ऐसा था जब रजत पाटीदार जैसे बल्लेबाज अगर आरसीबी की टीम में है, रजत पाटीदार ने 18 गेंदों पर 18 रन बनाकर बहुत बड़ा योगदान दिया, इतना बड़ा योगदान दिया कि आरसीबी की टीम एक टाइम मझधार में फंस चुकी थी। हालाँकि विराट कोहली का योगदान आज गजब का रहा। विराट कोहली ने गजब की बल्लेबाजी की। विराट कोहली को अगर देखा जाए तो उनचास गेंदों पर 77 रन की पारी खेली। हालाँकि विराट कोहली की यह पारी उतनी बेदाग पारी नहीं थी, एक चांस उन्हें मिला है, लेकिन जैसे तैसे जैसे भी कहें विराट कोहली ने 77 रन बनाए, गजब की पारी खेली। विराट कोहली ने अपनी इस पारी में 11 चौके लगाए, तो वहीं एक छक्का भी शायद लगाया। लेकिन आपको ये भी पता चले कि इसी के साथ विराट कोहली के साथ एक नया रिकॉर्ड भी जुड़ा है, जो आपको बताना बेहद जरूरी हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, विराट कोहली अब दुनिया के तीसरे ऐसे बल्लेबाज बन गए हैं। सिर्फ इससे पहले दो ही ऐसे बल्लेबाज थे जो कि ये कारनामा कर पाए थे और अब उस लिस्ट में विराट कोहली ने अपना नाम जुड़वा लिया है, क्योंकि विराट कोहली अब दुनिया के तीसरे ऐसे बल्लेबाज बन गए हैं जिन्होंने 50 या 50 plus score T twenty cricket में 100 बार बना लिया हो। जी हाँ दोस्तों, 50 और 50 प्लस का स्कोर 100 बार बनाने वाले विराट कोहली दुनिया के तीसरे बल्लेबाज बने हैं। और उससे पहले अगर दो बल्लेबाजों की बात की जाए तो उसमें क्रिस गेल शामिल हैं, जिन्होंने अपनी खेली गई 410 पारियों में, 400 से ऊपर 10 पारियों में 110 बार 50 या 50 प्लस का स्कोर बनाया है। तो वहीं नंबर दो पर डेविड वार्नर है, जिन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट की तीन सौ इकहत्तर पारियों में, तीन सौ इकहत्तर पारियों में उन्होंने 109 बार 50 या 50 प्लस का स्कोर बनाया है और अब उस लिस्ट में विराट कोहली का नाम जुड़ गया है। लेकिन विराट कोहली ने यह कारनामा सिर्फ तीन सौ इकसठ पारियों में किया है। तो ये वो रिकॉर्ड था जो कि विराट कोहली के नाम अब जुड़ गया है। बहरहाल अब बात कर लेते हैं मैच की। देखिए आरसीबी को जो मैच जिताया है, आरसीबी को मैच जिताया है Dinesh Kartik और महिपाल लमरोर ने। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि अनुज रावत भी 14 गेंदों पर 11 रन बनाकर चले गए थे और एक वक्त ऐसा था जब 12 के आसपास का स्ट्राइक रेट आरसीबी की टीम को चाहिए था। विराट कोहली अपना काम कर चुके थे, विराट कोहली को जितना काम करना था विराट कोहली अपनी ड्यूटी निभा चुके थे, विराट कोहली अपने लिए आरसीबी के लिए खेल चुके थे, बढ़िया खेल चुके थे। अब जिम्मेदारी जो सभी बनती थी वो आती थी रजत पाटीदार जैसे बल्लेबाज पर, जिन्होंने 18 गेंदों पर 18 रन बनाए और पवेलियन चलते बने और आरसीबी की टीम को मझधार में खड़ा कर दिया। लेकिन उसके बाद आते हैं Dinesh Kartik, उसके बाद आते हैं महिपाल लमरोर, जिनकी जोड़ी ने आरसीबी को ये मैच जिताया है, वरना आरसीबी एक बार फिर से अपना दूसरा मुकाबला हारने वाली थी। क्योंकि अगर Dinesh Kartik की बैटिंग को देखा जाए तो Dinesh Kartik ने एक बार फिर से गजब की फिनिशर वाली भूमिका निभाई। Dinesh Kartik ने एक बार फिर से निदहास ट्रॉफी के उस मैच की याद दिलाई जब उन्होंने आखिरी गेंद पर छक्का लगाकर भारत की टीम को वो ऐतिहासिक मैच जिताया था। आपको याद होगा वो निदहास ट्रॉफी का मैच जिसमें Dinesh Kartik ने गजब की पारी खेली थी और वैसी ही पारी आज एक बार फिर से Dinesh Kartik ने खेली जो कि आरसीबी की टीम को जिताने वाली पारी थी। क्योंकि आरसीबी के लिए Dinesh Kartik को अगर देखा जाए तो Dinesh Kartik ने 10 गेंदों पर 28 रन बनाए, 3 चौके और 2 छक्के अपनी पारी में लगाए। क्योंकि आखिरी ओवर की अगर बात की जाए तो आखिरी ओवर में आरसीबी की टीम को लगभग 10 रन चाहिए थे और उन 10 रनों में ही Dinesh Kartik ने मैच को आखिर तक जाने नहीं दिया और शुरुआत 4 गेंद रहते उससे पहले ही अर्शदीप सिंह का वो आखिरी ओवर था, 20वां ओवर, जिसमें उन्होंने पहली गेंद पर अच्छा सिक्स लगाया, उसके बाद एक चौका लगाया और आरसीबी की टीम ये मैच जीत गई। वहीं लही-, महिपाल लोमरोर का योगदान भी कम नहीं कहा जा सकता, क्योंकि महिपाल लोमरोर को अगर देखा जाए तो उन्होंने 17 रन बनाए और 17 रन उन्होंने लगभग 8 गेंद पर बनाए। 8 गेंदों पर अगर उन्होंने 17 रन बनाए तो इसका मतलब 200 से लगभग ऊपर के स्ट्राइक रेट से उन्होंने बल्लेबाजी की। Dinesh Kartik ने 280 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की और ये वो दो बल्लेबाज थे जिन्होंने आरसीबी के लिए बाद में बेहतरीन पारी खेली, वरना एक टाइम ऐसा लग रहा था कि आरसीबी की टीम एक बार फिर से इस मुकाबले को हारने वाली है। वहीं देखिए आरसीबी का ये हमेशा से रहा है कि आरसीबी की टीम में भले ही बड़े बड़े बल्लेबाज हों, लेकिन आरसीबी की टीम का जब बैटिंग ऑर्डर लड़खड़ाता है तो वो इतनी बुरी तरीके से लड़खड़ाता है कि आरसीबी की टीम को संभालना मुश्किल हो जाता है। और एक बार फिर से आरसीबी की टीम लड़खड़ाती हुई नजर आ रही थी, क्योंकि Glenn Maxwell, Faf du Plessis और रजत पाटीदार और कैमरून ग्रीन, कैमरून ग्रीन जिनको सत-, सा-, सत्रह, साढ़े सत्रह करोड़ रुपए देकर इन्होंने उससे खरीदा है और उससे लेने के बाद साढ़े सत्रह करोड़ में वो बंदा 3 रन बना के जाता है। हालांकि ग्लेन मैक्सवेल ने अगर देखा जाए गेंदबाजी अच्छी की, अ, क्योंकि ग्लेन मैक्सवेल ने अपनी गेंदबाजी में 2 विकेट चटकाए, बॉलिंग उनकी ठीक ठाक थी। मोहम्मद सिराज ने अच्छी गेंदबाजी की और कुल मिलाकर जिस तरह से भी हुआ आरसीबी यह मैच किसी तरह से जीत गई और अब आरसीबी के फैंस को खुश हो जाना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आरसीबी के लिए एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पर अगर देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो कीजिएगा।